हेलो फ्रेंड्स, अगर आप कतर में रहते हैं तो आपको बता दूं दोस्तों, कतर में चार फेज़ में लॉकडाउन को पूरा किया जाएगा। अनलॉकडाउन मतलब चार फेज़ में चलेगा दोस्तों, जून से लेकर सितंबर तक चलेगा। अब किस फेज़ में क्या खुलेगा क्या बंद रहेगा, चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल न्यूज़। तो दोस्तों फर्स्ट फेज में चलेगा दोस्तों, जून पंद्रह से फर्स्ट फेज शुरू होगा, जिसमें दोस्तों गैदरिंग के लिए मतलब इकट्ठे होने के लिए दोस्तों लिमिटेड मॉस्क ओपनिंग, मतलब लिमिटेड मस्जिदें खुलेगी, पूरी मस्जिदें नहीं खुलेंगी, सभी मस्जिदें नहीं खुलेंगी। ट्रांसपोर्ट में दोस्तों पर्सनल बोट के लिए परमिशन रहेगी दोस्तों। Only essential flights out of Doha upon return travellers will undergo a mandatory hotel quarantine allocated by the. तो दोस्तों एसेंशियल फ्लाइट ही चलेगी दोहा के लिए दोस्तों। जो लोग आएंगे उनको पर, उनको ये अपनी एक परमिशन लेनी पड़ेगी कि हम दोहा अगर पहुंचते हैं तो दो हफ्ते का क्वारंटाइन हम रहेंगे दोस्तों। साथ में outdoor outdoor and professional sports में restricted restricted park for outdoor sport, जो पार्क है उसको आउटडोर स्पोर्ट के लिए बैन रहेगा दोस्तों, आपको कोई नहीं जा सकते। Professional training held outdoor open spaces, एक मतलब ट्रेनिंग अगर शेड्यूल जारी रखना है तो एक उस्ताद, एक ट्रेनर और साथ में उसके साथ पांच ट्रेनिंग करने वाले लोग ही रह सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रह सकते। एजुकेशन और हेल्थ डिपार्टमेंट दोस्तों चालीस परसेंट कैपेसिटी के साथ health private health care facility शुरू हो जाएगी। इमरजेंसी सेवा जो चालू थी वो चालू के चालू ही रहेगी दोस्तों। उसके अलावा मॉल खुलेंगे, शॉप खुलेंगे दोस्तों, लेकिन जो वही मॉल शॉप खुलेंगे जो तीन हंड्रेड मीटर स्क्वायर से ज़्यादा कैपेसिटी जिनकी है और इसमें तीस परसेंट से ज़्यादा कस्टमर नहीं आ सकते, साथ ही एम्प्लॉय भी तीस परसेंट से ज़्यादा नहीं आ सकते। उसके अलावा बीस percent of employee allowed in the work place with strict health precaution, बीस परसेंट से ज़्यादा नहीं आ सकते दोस्तों, तीस परसेंट नहीं, बीस परसेंट से ज़्यादा नहीं आ सकते। तीस परसेंट से ज़्यादा मॉल की कैपेसिटी में कस्टमर नहीं आ सकते। फेज़ टू शुरू होगा जुलाई वन में दोस्तों, जिसमें धीमे धीमे लिमिटेशन हटाई जाएगी। गैदरिंग में दोस्तों small scale of gathering only दस पीपल, दस लोग तक इकट्ठे हो सकते हैं दोस्तों। मस्जिदें खुल जाएगी, आपको जानकर बहुत खुशी होगी, फर्स्ट जुलाई से मस्जिदें भी खुल जाएगी दोस्तों। ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट में दोस्तों बोट और यास्ट रेंटल जिसमें फैमिली जा सकती है वो खुल जाएगी, जो द, लेकिन दस से नीचे वाली फैमिली होनी चाहिए, दस से मतलब दस लोगों से नीचे वाले को ले जाने वाली बोट उसमें आप जा सकते हैं। साथ में दोस्तों outdoor and professional sports opening park parks खुल जाएंगे, बीचेस खुल जाएंगे दोस्तों। उसके बाद professional training of small group held outdoors, मतलब जो ट्रेनिंग शेड्यूल है या ओपन ट्रेनिंग शेड्यूल है या आउटडोर से, वो दस लोगों से कम वाली जगह पर सभी खुल जाएंगे जहां दस लोगों से कम लोग इकट्ठा हो सके। एजुकेशन एंड हेल्थ साठ परसेंट कैपेसिटी के साथ प्राइवेट हॉस्पिटल जैसे कि पहले खुल गए थे, लेकिन अब साठ परसेंट कैपेसिटी के साथ बढ़ा सकते हैं इसको। बिजनेस और ऑल सभी मॉल खुल जाएंगे दोस्तों, लेकिन इसके लिए टाइम टेबल रहेगा। उसके अलावा होलसेल मार्केट खुल जाएंगे दोस्तों, टाइम टेबल रहेगा। रेस्टोरेंट खुल जाएंगे, लेकिन उसके लिए कैपेसिटी कम रहेगी दोस्तों। साथ ही साथ म्यूजियम और लाइब्रेरी भी खुल जाएगी और पचास परसेंट अलाउ किए जाएंगे कर्मचारी ऑफिस में काम करने के लिए। अब बात करें फेज़ थ्री जो कि फर्स्ट अगस्त से शुरू होगा दोस्तों। अब इसमें फिर से गैदरिंग में दोस्तों चालीस लोग इकट्ठा हो सके ऐसी परमिशन मिल जाएगी दोस्तों। साथ में opening of fifty four mosque for Friday prayers, मतलब जो फ्राइडे की नमाज है, जुम्मा की नमाज है, वो चौपन मस्जिदों में शुरू की जाएगी दोस्तों। आपको ध्यान रहे फर्स्ट जुलाई को जो शुरू हो रहा है उसमें मस्जिदों में नमाज अदा की जाएगी, लेकिन जुम्मा की नमाज नहीं होगी। जुम्मा की नमाज सिर्फ पचपन चौपन मस्जिदों में अदा की जाएगी, वो भी अगस्त महीने से। ट्रांसपोर्ट में दोस्तों लो रिस्क वाली जो पैसेंजर गाड़ियां हैं वो सब चल सकती है दोस्तों। साथ में ड्राइविंग स्कूल खोल दिए जाएंगे जो गाड़ी वाड़ी चलाना सिखाते हैं। उसके अलावा प्लेग्राउंड और खोल दिए जाएंगे, पार्क खोल दिए जाएंगे, ट्रेनिंग कर सकते हैं चालीस लोगों के साथ, ठीक है दोस्तों, मैक्सिमम चालीस लोग, इससे ज़्यादा नहीं दोस्तों। स्पोर्ट्स टीम, फिर कंपटीशन, ये सब भी शुरू कर सकते हैं, चालीस लोग से ज़्यादा इकट्ठे ना हो या चालीस बच्चों से ज़्यादा इकट्ठे ना हो। एजुकेशन में अस्सी परसेंट कैपेसिटी के साथ प्राइवेट हेल्थ केयर शुरू हो जाएंगे, अभी साठ परसेंट था, अभी अस्सी परसेंट। नर्सरी और चाइल्ड केयर फैसिलिटी भी शुरू कर दी जाएगी दोस्तों। बात करें बिजनेस और लेजर की दोस्तों, सभी मॉल और सभी मॉल खुलेंगे पूरे आवर्स में दोस्तों, ठीक है। रिस्ट्रिक्शन कुछ समय के लिए लागू किया जाएगा जिसका टाइम शेड्यूल बाद में बताया जाएगा। साथ ही साथ रेस्टोरेंट भी खुलेंगे धीमे धीमे, हेल्थ क्लब, जिम्स और पूल्स खुल जाएंगे, लेकिन पचास परसेंट कैपेसिटी सभी लोग नहीं आ सकेंगे यहाँ पर। ब्यूटी और मसाज पार्लर खुल जाएंगे लेकिन पचास परसेंट कैपेसिटी के साथ। प्राइवेट ट्रेनिंग सेंटर अभी बंद रहेंगे दोस्तों। फिर अस्सी परसेंट एम्प्लॉय अलाउ किए जाएंगे वर्क प्लेस में हेल्थ केयर प्रोफेशन के साथ काम करने के लिए दोस्तों। पाँच चौथा और अंतिम फेज दोस्तों फर्स्ट सितंबर से शुरू होगा दोस्तों, जहां पर गैदरिंग में सभी तरह की गैदरिंग अलाउ होगी दोस्तों, मतलब मैरिज हॉल में, वेडिंग में सभी तरह की मस्जिदें सभी तरह की खुल जाएगी, जुमा की नमाज भी खुल जाएगी, सभी मस्जिदों में पढ़ी जाएगी। एंटरटेनमेंट वाले जो साधन है वो खुल जाएंगे दोस्तों, सिनेमा खुल जाएंगे, ट्रांसपोर्ट में एग्जर्शन बोर्ड खुल जाएंगे दोस्तों, जो वाहन व्यवहार के साधन है वो सभी खुल जाएंगे, लेकिन मेट्रो बस सर्विस में रिस्ट्रिक्शन रहेगी, उसका नियम बाद में बनाया जाएगा सितंबर महीने में। फिर summer camp, summer club, summer cultural activity खुल जाएगी, स्पोर्ट्स एक्टिविटी चल जाएगी। उसके अलावा एजुकेशन हेल्थ में हंड्रेड परसेंट और लोग आने लगेंगे, बच्चे आने लगेंगे, स्टाफ भी आने लगेगा। अब बात करें सभी मॉल खुल जाएंगे दोस्तों, रेस्टोरेंट भी खुल जाएंगे, लेकिन शर्त अभी भी इन पर लागू रहेगी। म्यूजियम और लाइब्रेरी पूरे आवर्स में खुले रहेंगे दोस्तों। हेल्थ क्लब, जिम सभी खुल जाएंगे hundred percent, beauty parlour, massage parlour सब खुल जाएंगे दोस्तों। और होम डिलीवरी सर्विस शुरू हो जाएगी सितंबर से। उसके अलावा प्राइवेट ट्रेनिंग सेंटर खुल जाएंगे दोस्तों, और फिर ओपनिंग क्लीनिंग हॉस्पिटलिटी सर्विस खुल जाएगी दोस्तों। साफ़ सफाई वाले जो घर पे आके करते हैं वो सब आने जाने लगेंगे, और हंड्रेड परसेंट लोग एम्प्लॉय जो है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय, प्राइवेट एम्प्लॉय, वो आकर काम करना लग जाएंगे आप सभी जगह दोस्तों। तो ये था चारों चार फेज में किस तरह खुलेगा दोस्तों। फिलहाल वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो।